प्रिक्वेंसी एक इसी स्ट्रिंग की 150 हर्ट्स है आपको वहाँ पर बताना है और यह डियाग्राम में भी दिखाया यहां पर आप देख सकते हैं कि वेवलेंद बता रहा है क्योंकि वन टॉप टू अनदर टॉप एमपलिचूट शेंटीमीटर है एंड यहां पर जो है वेवलेंद तो इसा यूनिट के अंदर होनी चाहिए तो सबसे पहले अगर आप यहां पर देखें एक टॉप से दूसरे यहां पर जो पॉइंट हो है वेवलेंद का उनके बीच में जो डिस्टन्स होता है निए वन कम्प्लीट वेंड हुगई यह डिस्टन्स कितना दिया है 25 सेंटीमीटर तो यह वेवलेंद हो गई है, frequency कितनी हो जाएगी, यहां पर frequency या wavelength की अगर हम बात करें, wavelength निकालना है, तो wavelength हो जाएगी, यहां पर wavelength जिसे lambda से represent करते हैं, इस 25 cm, लेकिन ऐसा unit meter में होती है, तो 25 को 100 से divide कराना होगा, meter में change करने के लिए, और यह 1 by 4 हो जाएगी, यह 0.25 meter, यह wavelength हो गई, number B में आपको क्या बताना है, amplitude बताना है, तो amplitude क्या हो जाएगा, जिसे capital A से represent करते हैं, तो वो हो जाएगा, 6 cm, और meter के अंदर यह क्या हो जाएगा, 0.06 meter, इतना हो जाएगा, अब यहां पर आपको velocity of wave बतानी है, तो velocity क्या हो जाएगी, velocity of wave, velocity of wave जो होती है, यह V, V nothing but क्या होत है, new यहां पर क्या होता है, frequency, since new is equal to, यहां पर क्या है, 150 hertz, और lambda आपने निकाल ले लिया है, तो velocity क्या हो जाएगी, 150 into lambda, lambda wavelength कितनी है, 0.025, 0.025, multiply कराएगे यहां पर, यह हो जाएगा, 15 into 2.5, और 2.5 की यहां पर जब multiply कराएगे, तो यह 15 फाइज है, यहां पर कितना हैग 5, carry 5, then 7, carry, then 15 into 2 हो जाएगा, 30, it 37, 2, 3, 7.5 meter per second, यहां पर क्या जाएगी, velocity of wave आजाएगी